Good morning prep class. Welcome into your maths class. As you know in maths we are doing backward counting. So today we will continue the same. Today we will complete our backward counting 50 to 1. आज हम लोग कंप्लीट करेंगे 50 टू 1. तो हम लोग पहले हमने 10 टू 1 किया था, देन हमने 20 टू 1 किया था, आफ्टर दैट हमने 30 टू 1 किया था। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा बेटा कि बैकवर्ड मीन्स क्या होता है, कि व्हाट कम्स बिफोर, कि हमें बिफोर नंबर फिल करते हुए जाना है और अपना बैकवर्ड काउंटिंग को हमें कंप्लीट करना है नंबर वन तक। ओके, तो आज जैसे आपको दिया है कि आपको कंप्लीट करना है फिफ्टी, फिफ्टी टू वन तक आपको कंप्लीट करना है। ओके, और टेंस और वंस आपको पता है। हम्म, तो आपको कंप्लीट करना है फिफ्टी टू वन। आपको नंबर दिया है फाइव ज़ीरो फिफ्टी। ओके, तो अब आपको इसके बाद फिल करना है। इसके बाद मीन्स आपको व्हाट कम्स बिफोर, क्योंकि अब हमें क्या चलना है, बैक चलना है, बैक हमें फॉरवर्ड नहीं करना कि अगर आप फिफ्टी के बाद fifty one, fifty two, fifty three करते हो तो ये तो फॉरवर्ड हो जाएगा, आगे बढ़ना, बट हमें तो पीछे जाना है, बैक जाना है। तो फिफ्टी से बैक, तो फिफ्टी से बिफोर कौन सा नंबर आता है? Yes, forty nine. Okay, what comes before after forty nine? Forty eight, forty seven, forty six, forty five, forty four, forty three, forty two, forty one. है ना सिंपल? तो अभी आप जो है एक बार आपको ये अगर माइंड में सेट हो गया ना बेटा कि बैकवर्ड मीन्स क्या होता है कि व्हाट कम्स बिफोर, हमें सिर्फ बिफोर नंबर फिल करते हुए जाना है जो भी हमें हमारा गिवन नंबर होगा। तो आप हंड्रेड तक भी लिख सकते हैं बैकवर्ड काउंटिंग। ओके, तो उसके लिए सबसे पहले आपको फॉरवर्ड काउंटिंग जो है अच्छे से आने चाहिए। तो अगर आप भूल गए हैं या जिन बच्चों को अभी मतलब रिमेंबर नहीं है अच्छे से फॉरवर्ड काउंटिंग, वो पहले फॉरवर्ड काउंटिंग रिवाइज़ करेंगे, उसके बाद वो लोग बैकवर्ड काउंटिंग करेंगे। ओके, तो फाइव ज़ीरो फिफ्टी हमने फिल कर, कर लिया, फाइव ज़ीरो फिफ्टी वाली लाइन फाइव ज़ीरो फिफ्टी, उससे पहले आता है फोर नाइन फोर्टी नाइन, फिर आता है four eight forty eight, forty seven, okay, then four zero forty वाली हमारी लाइन आती है। ठीक है, तो फोर ज़ीरो फोर्टी से पहले three nine thirty nine, three eight thirty eight, then three seven thirty seven, after that three six thirty six, three five thirty five, thirty five से पहले थर्टी फोर, थर्टी फोर से पहले thirty three, thirty two, three one thirty one. Okay, after that three zero thirty, जो आपने कल ही किया है, थर्टी टू वन तक आपको ठीक है, ये आपका आज का वर्क है कि आपको backward counting notebook में भी करना है और आपको रिवाइज भी करना है फिफ्टी टू वन, और आपके एग्ज़ाम में ये आने वाला है। तो आज हमारा जो है मैथ्स का जो आपका एफ ए फोर का सिलेबस है वो कंप्लीट होता है और अब कल से हम लोग जो है रिवीजन स्टार्ट करेंगे अपना मैथ्स का भी और हिंदी का भी। ओके class, तो अच्छे से आपको रिवाइज़ करना है अपना backward counting fifty to one notebook में करना है, सुंदर सुंदर लिखना है सबको, प्रॉपर फॉर्मेशन होनी चाहिए आपके नंबर्स की। Okay class, bye bye.